जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने पसंदीदा चैनल Studyandupdates में।
जय हिंद दोस्तों, मैं राजकमल आप सभी का स्वागत करता हूं Studyandupdates में। और आज के इस वीडियो में हम लोग नर्सिंग का प्रैक्टिस पेपर करने वाले हैं जो कि प्रीवियस ईयर से लिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता है कुल मार्क्स जो हैं 200 हैं, 80 पासिंग मार्क्स होता है। समय आपको एक घंटा मिलेगा। सही उत्तर के लिए 4 नंबर मिलेगा। वहीं यदि उत्तर आपका गलत होता है तो माइनस वन की निगेटिव मार्किंग भी की जाएगी। ठीक है, कुल 5 सेक्शन हैं। पहला सेक्शन आपका जनरल नॉलेज का होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। जनरल नॉलेज का आपका पहला प्रश्न दिया गया है, Manas tiger sanctuary is located in. Manas बाघ अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? देखिए मानस बाघ अभ्यारण्य जो है यह आपका है असम में। ठीक है, असम के कुल 6 डिस्ट्रिक्ट में यह फैला हुआ है। पहला आपका डिस्ट्रिक्ट जो आता है वह है कोकराझर, दूसरा आपका आता है बेनाजाईगन, तीसरा आपका आता है बारपेटा, चौथा आपका आता है मालारिया, पांचवा आपका आता है कमरूप और छठा आपका आता है डरंग। ठीक है, इन 6 डिस्ट्रिक्ट में यह रिजर्व फैला हुआ है जो कि बाघ और हाथी के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, तो यहाँ देखिए असम आपके बी में दिया गया है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? फर्स्ट का उत्तर आपका बी हो जाएगा। ठीक है, समझ गए? आगे बढ़ें। अब देखिए आपका दूसरा प्रश्न दिया गया है, which of the following is not an exclusive part of parliament. निम्नलिखित में से कौन संसद का अनन्य अंग नहीं है? देखिए यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं इसमें संसद का जो पार्ट होता है वह आपका राष्ट्रपति होता है, लोकसभा होता है, राज्यसभा होता है। वहीं पर उपराष्ट्रपति जो होते हैं वह आपके पार्लियामेंट के पार्ट नहीं होते हैं। ठीक है, तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर आपका 2 का ए हो जाएगा, वाइस प्रेसिडेंट। ठीक है, समझ गए यहां तक? चलिए आगे बढ़ें। अब तीसरा प्रश्न आपका दिया गया है, who is और are honoured with Nobel prize in medicine 2023। देखिए चिकित्सा के क्षेत्र में वर्ष 2023 में किसे नोबेल पुरस्कार दिया गया है? तो देखिए ये जो दिया गया है वह दिया गया आपको दो व्यक्ति को। ठीक है, कौन-कौन है? पहले तो आपके हैं ड्रू वाइसमैन एवं दूसरे आपके हैं कातलीन कारिको। तो यहाँ पर आपको कातलीन कारिको दिया गया है ना, ड्रू वाइसमैन का नाम नहीं दिया गया है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? कातलीन कारिको। तो उत्तर आपका डी हो गया। और यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको सबसे ऊपर में दिया गया है संतवे पॉवे। तो ये जो थे 2022 में सम्मानित हुए थे। ठीक है, और एक नाम आपको और दिया गया है डेविड जूलियस का। ठीक है, तो इन्हें वर्ष 2021 में मेडिकल के क्षेत्र में सम्मान दिया गया था। ठीक है, समझ गए? ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में आने वाले हैं, तो तैयारी पूर्ण कर लीजिए। ओके, चलिए आगे बढ़ें। अब अब आपका अगला प्रश्न दिया गया है, which is India's first large state to record 100% first dose vaccination. देखिए फर्स्ट डोज, सेकेंड डोज और थर्ड डोज ऑफ वैक्सीनेशन जो है वह कोविड में हुआ था, ठीक है। और कोविड में भारत का सबसे पहला बड़ा कौन सा राज्य था जिसने 100% कोविड वैक्सीन का टीका लगवाया था? तो इसमें आपके जो आते हैं वह आते हैं तेलंगाना। तेलंगाना में दिसंबर 2019 में ही, ठीक है, दिसंबर 2019 में ही 100% टीका लगा दिया गया था, ठीक है, किसका? कोविड का। तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर आपका तेलंगाना, जो कि यहाँ पर फोर्थ के ए में दिया गया है, तो उत्तर आपका फोर्थ का ए हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ें, पांचवा आपको दिया गया है, India's first atomic power station was set up at. Bharat का पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन कहां पर स्थापित किया गया था? तो देखिए यह स्थापित है आपके तारापुर में। तारापुर एटॉमिक पावर प्लांट जो है वही सबसे पहले स्थापित किया गया था और फर्स्ट कमर्शियल एटॉमिक पावर यह बना था, ठीक है। और यह 28 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर से, कब से? 28 अक्टूबर 1969 से कार्यरत है, ठीक है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर आपका बी हो जाएगा, Tarapur atomic power station, okay, जो कि महाराष्ट्र में है, है ना, साफ साफ दिया गया है तारापुर महाराष्ट्र। तो उत्तर क्या हो जाएगा? फाइव का उत्तर आपका बी हो गया, ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़े अब। छठा आपको दिया गया है, who took over as the 27th chief of Indian Air Force. तो 27वें प्रमुख के रूप में, ठीक है, वायुसेना में 27वें प्रमुख के रूप में कौन थे? तो ये बने हैं आपके विवेक राम चौधरी, ठीक है। और ये बने हैं 30 सितंबर, 30 सितंबर 2021 से, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वी आर चौधरी दिया गया है, वी आर चौधरी, इसका पूरा क्या हो जाएगा? विवेक राम चौधरी, ठीक है। उत्तर आपका हो गया सिक्स का सी। कोई दिक्कत हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारा व्हाट्सएप नंबर है seven nine seven nine nine four six zero nine two. Online mock test भी बना दिया गया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ठीक है। तो आप जाकर उस ऑनलाइन टेस्ट को दे सकते हैं और देखेंगे कि आपके 50 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही होते हैं, ठीक है। और यदि आपको 50 सेट PDF चाहिए 50 सेट PDF, तो ये आपके इंग्लिश और हिंदी दोनों अलग अलग लैंग्वेज में है। जिनको इंग्लिश का चाहिए तो उनको इंग्लिश का मिल जाएगा, जिसको हिंदी का चाहिए उनको हिंदी का मिल जाएगा। चार्जेस फिफ्टी वन रुपीज़ हैं, ठीक है। यदि आप ये पे करते हैं तो आपको 50 सेट PDF प्रोवाइड कर दिया जाएगा प्रैक्टिस सेट के, ठीक है। उनके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप वो भी वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ें। सातवां आपको दिया गया है which five year plan was also known as Gadgil Yojana. देखिए गाडगिल योजना के नाम से कौन सा पंचवर्षीय जाना गया? तो यह था आपका वर्ष 1966 से लेकर कब? वर्ष 1966 से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर तक का सत्र, ठीक है। और यह आपका तीसरा पंचवर्षीय योजना था, ठीक है। इसमें क्या हुआ था? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्लांट्स, ठीक है, पौधों का वितरण प्रचुर मात्रा में किया गया ताकि जंगल लगे, पर्यावरण सुरक्षित हो, ठीक है। तो एक बार फिर से अब हमें जरूरत है इस प्रकार की योजनाओं का, ताकि एक बार फिर से भारत हरियालीपूर्ण हो, स्वस्थ हो जाए, ठीक है, सभी जगह ऑक्सीजन पहुँचे। तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर आपका हो जाएगा थर्ड फिफ्थ ईयर प्लान, ठीक है। तो उत्तर आपका सेवन का सी हो गया। चलिए आगे बढ़ें अब। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। आठवां आपका दिया गया है national protein day is annually observe in India on. Bharat में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस मनाया जाता है। देखिए राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस जो है यह आपको मनाया जाता है 27 फरवरी को, ठीक है। प्रत्येक साल 27 फरवरी को राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस मनाया जाता है। अतः उत्तर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका? एट का उत्तर बी हो जाएगा, ठीक है। क्लियर यहाँ तक? चलिए आगे बढ़ें अब। नौवां आपको दिया गया है a book title the blue book is authored by. कहा जा रहा है द ब्लू बुक नामक पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए द ब्लू बुक पुस्तक के लेखक जो हैं वह हैं आपके अमिताभ कुमार, ठीक है। और अमिताभ कुमार यहाँ पर आपके सी में दिए गए हैं, तो उत्तर क्या हो जाएँगे आपके? उत्तर आपके नाइन के सी हो जाएँगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें और ये आपका टेंथ प्रश्न जो कि जीके से है, क्या दिया गया है? Which day is celebrated as international women's day? अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस। तो अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस जो है वह आपको 8 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। तो आपके जीके के 10 के 10 क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होते हैं जीके के, ठीक है। और यदि आपको mock test देना है तो चलिए उसके बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, ठीक है।
ये आपके Studyandupdates का mock test वाला website है। यहाँ पर आप जाएंगे और जाएंगे अग्निवीर Online mock test में, ठीक है। यहाँ पर जाने के बाद आपको सारे mock test अग्निवीर के मिल जाएंगे। इसमें आपको जाना है नर्सिंग के लिए, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और जैसे ही नर्सिंग पे जाएंगे तो उसका mock test आपको मिल जाएगा। हमने शुरुआत कर दी है, आपको नर्सिंग के mock test यहाँ से प्राप्त हो जाएंगे। आप इसको ओपन करके टेस्ट लगा सकते हैं, ठीक है। और इसमें आपके कुल 50 प्रश्न दिए गए हैं, जो आपका सही होगा गलत होगा उसका उत्तर आप सीधा नीचे जाने के बाद एनालाइज कर लेंगे, ठीक है। ये नीचे आ गए और यहाँ पर सबमिट का बटन है। कुल आपको 50 प्रश्न करने हैं, ठीक है। करने के बाद यदि आप सही करते हैं तो ऐसे आपका रिजल्ट चला आएगा। 50 में से एक प्रश्न आपका सही हुआ और 2% ये होता है 100 का, तो 2% मार्क्स आपने प्राप्त किया। तो इस प्रकार के mock test आपको अवेलेबल हैं जो कि बिल्कुल फ्री में हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर इसे लगा सकते हैं। और यदि आप हमें मदद करना चाहते हैं, क्योंकि आपको ऐसे टेस्ट की और भी ज़रूरत है और आप जैसे और भी बच्चे हैं जिनको ज़रूरत है, तो आपसे एक निवेदन है कि आप या तो फीस समझें या फिर डोनेशन समझें, कुछ ना कुछ हमें डोनेट कीजिए ताकि इस website का रिन्यूअल किया जा सके। कुल सालाना 20,000 के आसपास इस पे खर्चा जाता है और अब गूगल या फिर बाकी चीज़ों से उतनी कमाई नहीं होती कि इसको कंटिन्यू किया जाए, ठीक है। तो यदि आप mock test चाहते हैं तो आप कुछ ना कुछ मदद करें। मदद करने के लिए हमारा वही व्हाट्सएप वाला नंबर है 7979946092। इस नंबर का प्रयोग करके आप हमें मदद कर सकते हैं। 20, 30, 50 जितना आपसे बन सके आप हमें डोनैट कर सकते हैं और आप उसका स्क्रीनशॉट हमें भेज देंगे कि सर ये आपके mock test के लिए हमने डोनैट किया है, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो हमें व्हाट्सएप कर लीजिएगा, हम वहाँ पे आपको अवेलेबल मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब मैथ्स की बारी है। तो ये रहा आपका मैथमेटिक्स का पहला प्रश्न। इसमें क्या दिया गया है, in a school parade the ratio of the number of boys and girl is nine is to seven and the total number of boy and girl is 256. Find the number of girls. कह रहे हैं कि एक स्कूल परेड में लड़के तथा लड़कियों का जो अनुपात है, देखिए बॉय बॉय अनुपात गर्ल, तो ये आपका नाइन इज टू सेवन है, ठीक है। अब बॉय प्लस गर्ल कितना है, ये आपका 256 है। तो मान लो लड़कियां बराबर एक्स, लड़कियों की संख्या निकाल ली है ना हमने, इसको एक्स मान लिया। अब यदि हम अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चलें, boy is to girl nine is to seven जो हो जाएगा वह बराबर हो जाएगा कुल संख्या अनुपात x के, लड़कियों के, ठीक है, क्योंकि हमें लड़की निकालनी है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लो, nine by seven equals to two fifty six by x equals to हो जाएगा nine x equals to two fifty six into seven. ये क्या हो जाएगा आपका, x equals to two fifty six into seven by nine. इससे इसको काटिए, सोलह बार में कट जाएगा। X इक्वल्स टू क्या हो गया, x equals to sixteen into seven equals to one hundred twelve. तो लड़कियों की कुल संख्या क्या हो जाएगी, एक सौ बारह। तो इलेवन का उत्तर बी हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। अब देखिए आपका अगला प्रश्न दिया गया है, if the volume of a cube is 2197 centimetre cube, what will be the surface area of the cube. यदि एक घन का आयतन दो हजार एक सौ संतानवे सेंटीमीटर क्यूब है तो घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। सिंपल सी बात है, ए क्यू आपको दिया गया है तो ए क्यू बराबर दिया गया 2197, तो ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर अंडर क्यूब 2197 बराबर क्या हो जाएगा आपका, तेरह का हो जाएगा ना, thirteen into thirteen into thirteen होता है ना, क्यूब याद है आपको। तो ए बराबर क्या हो गया, ए बराबर थर्टीन निकल के आ गया। एक भुजा थर्टीन है तो आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर सिक्स ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, सिक्स इंटू थर्टीन का स्क्वायर बराबर क्या हो गया, six into one sixty nine, that's equals to क्या हो जाएगा, one zero one four C M square. ढूंढिए वन जीरो वन फोर कहाँ दिया गया है, वन जीरो वन फोर आपके बी में दिया गया है। तो उत्तर क्या हो जाएगा, ट्वेल्व का उत्तर बी हो जाएगा, ठीक है, समझ गए। चलिए आगे बढ़ें। अब थर्टीन आपको दिया गया है, if median equals to 137, mean equals to 137.05, then the value of mode is. देखिए माध्यिका 137 है, माध्य एक सौ सैंतीस पॉइंट जीरो पॉइंट फाइव है, तो बहुलक क्या होगा। तो बहुलक के लिए फॉर्मूला है ना, mode equals to, mode equals to क्या है, three median minus two mean, ठीक है। टू मीन मतलब टू इंटू माध्य हो गया और ये माध्यिका हो गया, तो कर दीजिए ना, क्या हो जाएगा, three into one thirty seven, ठीक है, minus two into one thirty seven point zero five. अब इसको कीजिए, ये आपका निकल के आएगा चार सौ ग्यारह माइनस क्या हो जाएगा दो सौ चौहत्तर पॉइंट एक, ठीक है, ये क्या हो गया एक सौ छत्तीस पॉइंट नौ निकल कर आ गया।
और 136.9 आपके बी में दिया गया है, इसलिए थर्टीन का उत्तर बी हो जाएगा। देखिए, यदि टेंथ तक आपने सही से पढ़ाई की तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो है आपके फार्मूले पे सॉल्व होता है, फार्मूले, रूल्स, थ्योरम, ठीक है, इस पे सॉल्व होता है। मैं बेसिकली आपको कुछ वीडियोस कराऊंगा, अभी तो नहीं क्योंकि अभी प्रैक्टिस सेट्स करवाने हैं, उसके बाद यदि मुझे टाइम मिल गया तो मैं आपको और भी सेट करवाऊंगा, ठीक है। तो उसमें क्या कराऊंगा कि चैप्टर वाइज करवा दिया करूंगा, जब चैप्टर वाइज होगा तो फिर आपके लिए समझना आसान हो जाएगा। अभी आप इन चीज़ को रिवाइज करो, बहुत सारे टर्म्स मिलेंगे, उनको याद रखो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। 14 आपको दिया गया है, D N E R points on side A B and A C of triangle A B C. D is parallel to B C if A D is to D B is two is to three. What is the ratio of the area of triangle A D E and the area of quadrilateral B D E C? देखिए कहा जा रहा है कि एक त्रिभुज है, त्रिभुज है ए बी सी, आपका ये त्रिभुज है और ये त्रिभुज है ए बी सी, ठीक है।
अब ए बी और ए सी पर दो बिंदु स्थित है जो कि डी ई को समानांतर करता है बी सी से, ठीक है, जिसका अनुपात दो अनुपात तीन है।
एक तो ए बी पे जो है, ए बी पे डी ई, ठीक है, ये देखिए यहाँ पर ये आ गया डी और ए सी पे आपका ई आ गया। तो जब ये दोनों बिंदु मिल गए तो एक पूरा का पूरा ट्रायंगल हो गया। अब यहाँ पर आप देखेंगे दो ट्रायंगल है, एक तो आपका ट्रायंगल ए डी ई हो गया, दूसरा आपका ट्रायंगल ए बी सी हो गया जो कि पहले से था।
और एक आपका क्या हो गया चतुर्भुज क्वाड्रिलेटरल जो कि बी डी ई सी है, ठीक है। तो तीन चीजें आपको यहाँ पर मिल गई। अब इसके बारे में संबंध निकालते हैं सर्वांग समता से, ठीक है।
यहाँ पर एंगल ए क्या हो गया कॉमन दोनों के लिए, तो ये वाला एंगल जो होगा इस एंगल के बराबर होगा और ये वाला एंगल जो होगा इस एंगल के बराबर होगा। तो इसके लिए अब एक फार्मूला है और उस फार्मूले के आधार पर आपको क्या करना है, त्रिभुज और चतुर्भुज के क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करना है। तो सबसे पहले एक फार्मूला पहले ये ध्यान रखिएगा कि triangle A D E, area of triangle A D E by area of triangle A B C, ठीक है, क्या होते हैं ये आपके ए डी स्क्वायर बाई आपका क्या हो जाएगा ए बी स्क्वायर, ठीक है। अब आप देखना ए डी टू है, डी बी थ्री है, तो ए डी आपका हो गया टू और ए बी क्या हो जाएगा टू थ्री, दोनों का सम हो जाएगा ना, तो ये हो गया फाइव। अब इसका स्क्वायर कर दीजिए, क्या हो जाएगा चार बट्टे पच्चीस। आपको इसका एरिया मिल गया चार, इसका एरिया मिल गया आपको पूरे का पच्चीस, ठीक है। अब आपसे क्या बोला, तो त्रिभुज ए डी ई के क्षेत्रफल और चतुर्भुज बी डी ई के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, हमें ये निकालना है ना। तो यहाँ पर हम ये कर सकते हैं, area of triangle A D E by area of triangle E C B. ये देखिए इसको दो भाग में बांटिए, क्योंकि ये क्या हो जाएगा, समानांतर हो जाएगा, जितना ये होगा उतना इधर भी हो जाएगा। तो triangle E C B equals to क्या हो जाएगा, area of triangle A D E by area of triangle A B C minus area of triangle A D E, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, area of triangle A D E जो कि चार है, ठीक है, उसके बाद इसका एरिया क्या हो जाएगा आपका ए बी सी पच्चीस और minus area of A D E, तो पच्चीस माइनस चार बराबर क्या हो जाएगा चार बट्टे इक्कीस। ये हो जाएगा रेशियो किसका, triangle A D E by quadrilateral B D E C का, ठीक है।
यहाँ पर आपको एक चीज़ समझ में आ गया होगा कि ये four by twenty five minus four क्यों लिखा गया। देखिए पूरा का पूरा जो ट्रायंगल है ए बी सी, उसका एरिया कितना है पच्चीस, और उसमें से यदि हम ये वाला एरिया निकाल देते हैं ए डी ई का, तो क्या मिलता है हमें, इस चतुर्भुज का पूरा का पूरा एरिया मिल जाता है, तो हो जाएगा ना रेशियो, इसलिए हमने इसको इस प्रकार से लिखा है, ठीक है।
ये सारे आपके सर्वसंगता कंग्रुएंसी के नियम के आधार पर है, तो इसको आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। उत्तर क्या हो गया, उत्तर आपका 14 का ए हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। 15 क्या दिया गया है, the average salary of worker of a factory is 6000, the average salary of 15 technician is 12,000 rupees and that of non-technician is 3750. Find the total number of worker in the factory. कहा जा रहा है कि एक फैक्ट्री के श्रमिकों का औसत वेतन जो है वह छह हजार रुपये है, पंद्रह तकनीशियन का औसतन वेतन बारह हजार रुपये है और गैर तकनीशियन का औसत वेतन सैंतीस सौ पचास रुपये है। तो फैक्ट्री में श्रमिकों की कुल संख्या बतानी है। देखिए आपको पता है ना, आ, आपने पढ़ा होगा, आ, औसत के बारे में। तो औसत क्या होता है? Sum of the number by total number, ठीक है, ये पढ़ा है ना, तो उसी के आधार पे हम इसको सॉल्व कर देंगे। क्या हो जाएगा बताइए। यहाँ पे आपको दिया गया है पंद्रह टेक्नीशियन हैं जिनकी औसतन सैलरी बारह हजार रुपये है, प्लस
हमारे पास गैर तकनीकियों की संख्या नहीं दी गई है, जिसको हम x मान लेते हैं।
ये हो गया आपका x इंटू सैंतीस सौ पचास, क्योंकि यहाँ पर एवरेज दिया गया है, ठीक है। इक्वल्स टू क्या हो जाएगा? इक्वल्स टू आपका पंद्रह तकनीशियन प्लस नॉन तकनीशियन इंटू क्या हो जाएगा? इंटू छह हजार रुपये हो जाएंगे। आया प्रश्न से, देखिए
पंद्रह तकनीशियन की औसतन सैलरी कितनी है? बारह हजार।
गैर तकनीशियन पता नहीं है कि कितने हैं, लेकिन उनका एवरेज दिया गया है। तो यहाँ पर क्या हो गया? तकनीशियन प्लस गैर तकनीशियन इंटू उन सब का औसतन वेतन, ठीक है। अब यदि हम इसको सॉल्व कर देंगे ना तो हमें उत्तर मिल जाएगा। ये क्या हो जाएगा आपका पंद्रह गुने बारह वन एटी, ठीक है, वन एटी और ये आपका तीन जीरो, ठीक है। फिर उसके बाद आपका ये हो गया three seven five zero x equals to क्या हो जाएगा पंद्रह गुने छह नाइन्टी, ठीक है, नाइन्टी और ट्रिपल जीरो, ठीक है। उसके बाद आपका क्या हो जाएगा प्लस में सिक्स थाउजेंड एक्स। अब क्या करते हैं one eight zero triple zero minus nine zero triple zero equals to six thousand x minus minus में क्या आ जाएगा थ्री सेवन फाइव जीरो एक्स। ये क्या हो गया, ये आपका nine zero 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 equals to क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा two two five zero x. अब यहाँ से x की वैल्यू निकाल सकते हैं, x बराबर क्या हो जाएगा, x बराबर nine zero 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 by two two five zero. इससे ये जीरो काटिए, ये चार बार में नौ सौ होता है, एक जीरो बचा रह गया चालीस, तो x इक्वल्स टू चालीस हो गया। नॉन तकनीशियन चालीस हो गए, टेक्नीशियन पंद्रह हैं, तो कुल कितने हो जाएंगे चालीस प्लस पंद्रह, ठीक है, बराबर आपके क्या हो गए कुल आपके पचपन कर्मचारी एम्प्लॉय वहां पर काम करते हैं, जो कि यहाँ पर नहीं दिया गया है। उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से मैथ यहाँ पर समाप्त होता है, समझ गए ना। अब चलिए आगे बढ़ेंगे। आपका अगला सेक्शन जो है वह फिजिक्स का होगा और सबसे पहले फिजिक्स के प्रश्न को करेंगे, उसके बाद आपके बायोलॉजी एंड केमिस्ट्री के प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो आपका ये रहा फिजिक्स का पहला प्रश्न, क्या दिया गया है, the momentum of a body of given mass is proportional to its dash. किसी भी द्रव्यमान वाले पिंड का संवेग उसके डैश के समानुपाती होता है। आपने पढ़ा होगा P equals to M V, P क्या है? संवेग होता है। M क्या होता है? मास होता है। V क्या होता है? वेलोसिटी। देखिए वेलोसिटी और स्पीड ये दोनों एक ही चीज होते हैं। वेलोसिटी में क्या होता है? डायरेक्शन होता है, दिशा होती है, ठीक है। वहीं पर स्पीड में कोई दिशा नहीं होती है। अतः क्या हो गए? ये एक दूसरे के समानुपाती हो गए, हो गए ना। तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका? 16 का उत्तर आपका सी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े अब। अब देखिए आपका अगला प्रश्न दिया गया है 17, two bodies of unequal masses are dropped from a cliff at some instant they have equal. देखिए क्या कहा जा रहा है कि असमान द्रव्यमान वाले दो पिंडों को चट्टान से नीचे फेंका गया, ठीक है। एक क्षण में क्या होगा, उनके पास कुछ ना कुछ बराबर होगा ना। जब दो असमान पिंड हैं, देखिए ये चट्टान है, इस चट्टान पे से एक आदमी खड़ा है, वो क्या कर रहा है कि दो चट्टान को फेंक रहा है। दो चट्टान है, दोनों के मास अलग हैं, ठीक है, और वो दोनों फेंके गए। तो अब क्या होगा, पृथ्वी इसको अपने ग्रेविटेशनल फोर्स से नीचे खींचेगी। तो यहाँ पर क्या हो गया, त्वरण जो है, त्वरण, ग्रेविटेशनल फोर्स, एक्सेलरेशन, वो दोनों के लिए समान हो गया ना, कहीं ना कहीं तो समान है, है ना। तो उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर आपका हो जाएगा एक्सेलरेशन, त्वरण, ठीक है। तो उत्तर आपका 17 का बी हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। अब आपका 18 दिया गया है, which of the following phenomenon is involved in kaleidoscope. निम्नलिखित में से कौन सी घटना बहुरूप दर्शक में शामिल है? देखिए बहुरूप दर्शक यदि कहता है तो इसमें आपके रिफ्लेक्शन जो होते हैं, परावर्तन, ये शामिल होते हैं। इसमें क्या होता है कि दो डिफरेंट जगह पे लेंसेज होते हैं, तो उसके थ्रू क्या किया जाता है, आपके जो रेज हैं, किरण हैं, उनको सीधा परावर्तित किया जाता है, ठीक है। तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका, रिफ्लेक्शन। तो 18 का उत्तर आपका बी हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। अब आपका 19 दिया गया है, magnetic keepers are used to protect magnet from dash. Magnetic keeper का उपयोग चुंबकों को किससे बचाने के लिए किया जाता है? देखिए चुंबक में जो है चुंबकत्व तब तक रहता है जब तक उसको गर्म नहीं किया जाता, ठीक है। यदि वो गर्म हो जाएगा तो फिर उसका क्या होगा, चुंबकत्व खत्म हो जाएगा। तो उसी से बचाने के लिए मैग्नेटिक कीपर्स का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। क्या दिया गया है, डी में, डीमैग्नेटाइजेशन ड्यू टू हीटिंग, गर्म होने के कारण जो विचुंबकीकरण होता है उससे बचाव के लिए हम लोग मैग्नेटिक कीपर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो उत्तर क्या हो जाएगा, 19 का उत्तर आपका डी हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ें। 20 आपको दिया गया है, which of the following is the insulator. निम्नलिखित में से कौन सा इंसुलेटर है, कुचालक है, बताइए।
कुचालक कौन सा है? कुचालक यहाँ पे आपका लकड़ी है, चांदी, तांबा और सोना, ये सब क्या है? सुचालक हैं। किसके? विद्युत के। इसमें इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होता है, इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होता है, ठीक है, वही कहे जाते हैं सुचालक, और जिसमें फ्लो नहीं होता है वो कहे जाते हैं कुचालक। तो उत्तर क्या हो जाएगा? ट्वेंटी का उत्तर डी हो जाएगा। इस प्रकार से फिजिक्स यहाँ पर खत्म हो गया। जिनको 50 सेट चाहिए वो हमें व्हाट्सअप कर लेंगे। हमारा व्हाट्सअप नंबर है seven nine seven nine nine four six zero nine two. WhatsApp नहीं करना है तो लिंक दिया गया है, आप लिंक से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ें अब। अब आपका अगला पार्ट जो है वह है बायोलॉजी का। तो देखते हैं बायोलॉजी में कैसे कैसे प्रश्न दिए गए हैं। तो बायोलॉजी का पहला प्रश्न ट्वेंटी फर्स्ट क्या है? Cross pollination through insects agent is called. कीट एजेंटों द्वारा जो पॉलिनेशन होता है, परागण होता है, उस मैथोलॉजी को क्या बोलते हैं? उसको बोला जाता है एंटोमोफिली। अब एंटोमोफिली में जैसे आप जानते हैं मधुमक्खी हो गया, तितली हो गया, वो क्या होता है कि आपका जो फूल होता है, फूल पे बैठा, परागण से परागकोश पे आया, ठीक है, परागण हुआ और वह फल दिया, ठीक है। तो ये क्रियाएं होती हैं, ये आप जानते हो। तो इस क्रिया का जो नाम है वह है एंटोमोफिली, ठीक है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर आपका 21 का सी हो जाएगा, ठीक है ना, समझ गए। चलिए आगे बढ़े अब। अब देखिए आपका अगला प्रश्न 22 क्या दिया गया है? 22 है memory is responsibility of dash. हमारे शरीर में जो है स्मृति, यादाश्त किसकी जिम्मेवारी है? यहाँ पर आपको दिया गया है grey matter, white matter, cerebrum, cerebellum. उत्तर क्या होगा इसमें से? इसमें से उत्तर आपका होगा सी वाला, सेरेब्रम, ठीक है। सेरेब्रम जो है यह मस्तिष्क का पिछला हिस्सा होता है और आमतौर पर इसको छोटा मस्तिष्क भी कहा जाता है। तो उत्तर क्या हो गया? सेरेब्रम, जो कि सी में दिया गया है। तो 22 का उत्तर आपका सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें अब। ट्वेंटी थर्ड आपको दिया गया है mnemostics are present in dash. Mnemostics कहाँ मौजूद होते हैं? तो देखिए नीमोस्टिक्स जो होते हैं यह मेन तौर पे आपके जेलफिश हो गया या फिर समुद्री एनिमे हो गया, तो उसमें यह पाया जाता है, ठीक है। तो वैसे यहाँ पर आपको दिया भी गया है सी एनिमे, है ना। तो सी एनिमे आपका उत्तर हो जाएगा, उत्तर हो गया ट्वेंटी थर्ड का डी।
ये जो आपका निमेटोरिस्ट है यह क्या है? यह एक डंक मारने वाली कोशिका है। ठीक है, समझ गए? उत्तर क्या हो जाएगा आपका? उत्तर आपका ट्वेंटी थर्ड का डी हो गया, सी एनिमेम। ओके, चलिए आगे बढ़े। 24 आपको दिया गया है, which of the following statement is correct, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यहाँ पर देखते हैं कथन क्या दिया गया है। चार कथन है, इन चार कथन में आपका पहला तो पल्स, दूसरा राइस, तीसरा राइस। ठीक है, देखिए यहाँ पर दो चीज के बारे में चर्चा की गई है। एक तो पल्स दाल के बारे में, तो दाल में क्या होता है? प्रोटीन होता है ना, तो यहाँ पर क्या दिया गया? कार्बोहाइड्रेट्स, तो यहाँ पर ये उत्तर गलत हो गया। 80% क्या हो जाएगा? प्रोटीन। ठीक है, वहीं पर राइस की बात की जाए, चावल, तो चावल में 90% कार्बोहाइड्रेट्स और 8 से 10% प्रोटीन पाया जाता है। यह बिल्कुल सत्य है। बी वाला जो है उत्तर हो जाएगा आपका, आगे ढूँढने की कोई जरूरत नहीं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। 25 आपका दिया गया है, the master control centre of the human body is, मानव शरीर का मास्टर नियंत्रण केंद्र क्या है? तो देखिए यह तो मस्तिष्क है ना, सबको पता है। उत्तर क्या हो जाएगा? 25 का उत्तर आपका ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। 26 आपको दिया गया है, in ocean where is Bonthes found. देखिए बॉन्थेस कहाँ पाया जाता है? बॉन्थेस जो है यह एक जीव जंतु है जो कि समुद्र के तलहटी में पाया जाता है। समुद्र हो गया, झील हो गया, इन सभी के तलहटी में ही यह पाया जाता है। तो at the bottom of ocean, और बॉटम वाला और कोई नहीं है, तो उत्तर आपका हो जाएगा 26 का ए। ओशन हो गया या फिर आपका रिवर हो गया, ठीक है, या फिर आपका लेक हो गया, इन सभी के तलहटी में यह पाया जाता है। ठीक है, समझ गए? चलिए आगे बढ़े। अब 27 आपको दिया गया है, in human body percentage of which element is highest, मानव शरीर में किस तत्व का प्रतिशत सबसे अधिक है? तो मानव शरीर में यदि हम लोग बातचीत करें तो ऑक्सीजन सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो कि 65% बॉडी में है। ठीक है, उसके बाद आपका कार्बन पाया जाता है जो कि 18.5% शरीर में होता है। ठीक है, फिर आपका हाइड्रोजन पाया जाता है जो कि 9.5% होता है। फिर उसके बाद नाइट्रोजन पाया जाता है जो कि 2.6% होता है। फिर उसके बाद कैल्शियम होता है जो कि 1.4% होता है, फास्फोरस होता है 1% होता है, पोटासियम 0.25% होता है, सल्फर 0.25% होता है, सोडियम 0.15% होता है, क्लोरीन 0.15% होता है और मैग्नीशियम जो कि 0.005% होता है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा कौन सा है? ऑक्सीजन ना। उत्तर क्या हो जाएगा? 27 का उत्तर आपका डी हो गया। ठीक है, याद कीजिएगा इसको, बहुत ही कामयाब चीज है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। 28 दिया गया है, the largest organelle of eukaryotic cell is. Eukaryotic cell का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो यूकैरियोटिक का सबसे बड़ा अंग जो होता है वह नाभिक होता है, न्यूक्लियस। तो उत्तर क्या हो जाएगा? 28 का उत्तर आपका ए हो गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। 29 आपका दिया गया है, which of the following is a vestigial organ in human. इनमें से कौन सा मानव में अवशेषी अंग है? देखिए यहाँ पर दिया गया है हार्ट, किडनी, लंग्स और अपेंडिक्स। तो अपेंडिक्स जो है यहाँ पर वह आपका अवशेषी अंग है, क्योंकि आप सुने होंगे कि ऑपरेशन के द्वारा अपेंडिक्स को निकाला जाता है। कब निकाला जाता है? जब यह संक्रमित हो जाता है या फिर सूज जाता है, फूल जाता है, तो इसको निकाल दिया जाता है। ठीक है, यह कहाँ पाया जाता है? यह पेट के निचले दाएं हिस्से में होता है और यह जो है बड़ी आंत से जुड़ा होता है। इसका कोई विशेष कार्य नहीं है, जब तक संक्रमित नहीं होता इसको शरीर में रखते हैं, जैसे ही संक्रमित होता है इसको शरीर से निकाल देते हैं, इसलिए इसे अवशेषी अंग के रूप में माना गया है। ठीक है, तो 29 का उत्तर डी हो जाएगा। समझ गए ना? चलिए आगे बढ़े। 30 आपको दिया गया है, which among of the following can be termed as dynamic living entity. निम्नलिखित में से किसे गतिशील जीवित इकाई कहा जाता है? देखिए यहाँ पर ट्री दिया गया है, जल दिया गया है, वन दिया गया है, वायु दिया गया है। तो यहाँ पर जो वन है, इस वन में आपके जल भी पाए जाते हैं, वृक्ष भी पाए जाते हैं, वायु भी पाए जाते हैं। तो गतिशील इकाई क्या हो जाएगा? फॉरेस्ट ना। उत्तर क्या हो गया? थर्टी का उत्तर सी हो गया। दोस्तों किसी भी प्रकार की जरूरत हो तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है seven nine seven nine nine four six zero nine two. ठीक है, Studyandupdates. ठीक है, हिचकिचाना नहीं है और आपको मैसेज करना है व्हाट्सएप पर या फिर टेलीग्राम पे। ठीक है, अब आगे बढ़ें। 31 दिया गया है, term vitamin was first given by. Vitamin शब्द सबसे पहले किसने दिया था? देखिए विटामिन शब्द जो है यह दिया गया था कासिमिर फंक के द्वारा। किसके द्वारा दिया गया था? कासिमिर फंक के द्वारा। C A S I M I R F U N K. कब दिया गया था? वर्ष 1912, 1912 में। ठीक है, उत्तर आपका क्या हो जाएगा? कैसिमिर फंक। थर्टी फर्स्ट का उत्तर ए हो गया। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़े।
32 आपको दिया गया है, name the enzyme that is present in the human saliva. मानव लार में मौजूद एंजाइम का नाम बताना है। तो मानव लार में जो है आपका टाइलिन, टाइलिन जो है हाइड्रोलाइजिक एंजाइम के रूप में जाना जाता है और यह स्रावित होता है लार में, ठीक है, इसलिए इसे लार एंजाइम भी कहा जाता है, ठीक है। तो ढूंढिए टायलिन कहाँ है, टायलिन आपके 32 के सी में दिया गया है। उत्तर क्या हो जाएगा, 32 का उत्तर सी हो जाएगा। समझ गए? चलिए आगे बढ़े। 33 आपको दिया गया है, which one among of the following cattle breed produces highest amount of milk. निम्नलिखित में से कौन सी मवेशी नस्ल जो है सबसे अधिक दूध देती है? तो सबसे अधिक दूध देने वाली जो मवेशी होती है गायों में, तो वह होती है फ्रीजियन, ठीक है। और फ्रीजियन का यहाँ पर हॉल्स्टीन, ये देखिए हॉल्स्टीन दिया गया है, हॉल्स्टीन फ्रीजियन जो है यह सबसे अधिक दूध देने वाली गाय मानी जाती है, ठीक है। और यह गाय जो है डच लोगों ने यूरोप में इसकी उत्पत्ति हुई थी और यूएस को बेचा गया था, सेल किया गया था, ठीक है। और फिर उसके बाद फिर वहां से प्रचलित हो गया। तो उत्तर क्या हो जाएगा, 33 का उत्तर आपका बी हो जाएगा। आजकल इंडिया में भी फ्रीजियन गाय हैं जो कि बहुत अधिक दूध देती हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। 34 आपको दिया गया है kiwi is found in, kiwi कहाँ पाया जाता है? देखिए कीवी जो है न्यूजीलैंड में पाया जाता है, है ना। उत्तर आपका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। कुछ कुछ तो ऐसे प्रश्न होते हैं जो आप देखते ही टिक कर दोगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आपका अगला प्रश्न क्या दिया गया है, थर्टी फिफ्थ, थर्टी फिफ्थ आपका जो है ये रहा, और इसमें दिया गया है which of the following is not a multicellular organism. निम्नलिखित में से कौन सा बहुकोशिकीय जीव नहीं है? तो देखिए बहुकोशिकीय जीव यहाँ पर आपको दिया गया है कवक, जो कि बहुकोशिकीय है, स्पाइरोगेरा बहुकोशिकीय है, हाइड्रा बहुकोशिकीय है, और पैरामीशियम ये एक कोशिकीय है, ठीक है। तो उत्तर आपका क्या हो जाएगा, उत्तर आपका 35 का डी हो जाएगा। समझ गए? ये आपका बायोलॉजी यहाँ पर खत्म होता है। अब 15 क्वेश्चन जो है आपके केमिस्ट्री से रहेंगे, ठीक है। केमिस्ट्री का पहला प्रश्न क्या है, in a compound the elements are always present in defined proportion by dash. एक यौगिक में तत्व हमेशा डैश द्वारा निश्चित अनुपात में मौजूद होता है। देखिए एक निश्चित मास में, एक निश्चित द्रव्यमान में जब दो चीज मिलाया जाता है तो वह यौगिक बनता है, ठीक है। तो उत्तर क्या हो जाएगा, द्रव्यमान, मास।
तो 36 का उत्तर आपका ए हो गया। ठोस, द्रव, गैस, ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है। तत्व यौगिक, ये आपने पढ़ा होगा। ये सारी चीज जो है ट्वेल्थ तक की दी गई है यहाँ पर। मैं जो देख रहा हूँ, यदि बारहवीं तक आपने सही से एनसीईआरटी पढ़ रखा है तो आप एग्जाम को निकाल जाओगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं क्या दिया गया है। 37 आपको दिया गया है, the ability of an atom in a chemical compound to attract shared electron is term as. रासायनिक यौगिक में एक परमाणु साझा इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता को डैश कहा जाता है। तो ये तो आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कहा जाता है, ठीक है। तो उत्तर क्या हो जाएगा, 37 का उत्तर आपका डी हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। 38 दिया गया है, which of the following is not true for a chemical changes. रासायनिक परिवर्तन के लिए क्या सही नहीं दिया गया है। देखिए जब भी रासायनिक परिवर्तन होगा क्या होगा, वस्तु का आकार, प्रकार, उसके रासायनिक गुण, ये सब परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट आपको दिया गया है it is an irreversible process, यह एक अपरिवर्तनीय प्रक्रिया है, नहीं आप इसको रिवर्स कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा दिया गया है नो न्यू सब्सटेंसेस फॉर्म, कोई नया पदार्थ नहीं बनता, ये तो गलत है। देखिए जब यदि रासायनिक परिवर्तन होगा तो कुछ ना कुछ नया पदार्थ बनेगा, ठीक है। यदि H2 plus O मिलता है तो H2O बनता है, जो कि एक नया हो गया। हाइड्रोजन के दो अणु, ऑक्सीजन के एक अणु, दोनों मिलकर क्या करते हैं, जल का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पर क्या हो गया, रासायनिक परिवर्तन हुआ, नया पदार्थ बनाना, लेकिन ये क्या दिया गया है, नो न्यू सब्सटेंसेस फॉर्म, ये गलत है ना, तो ये आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, बी। थर्ड दिया गया है formation of new substance take place, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपका दिया गया है चेंजेस ऑफ स्टेट मे अकर, यदि ठोस है तो द्रव, द्रव है तो गैस, गैस है तो ठोस हो सकता है, उसका जो है अवस्था में परिवर्तन हो सकता है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो 38 का उत्तर क्या हो गया, बी हो गया। चलिए आगे बढ़े हैं। 39 आपको दिया गया है what is the formula mass of anhydrous sodium carbonate. देखिए सोडियम कार्बोनेट जानते हैं ना, Na2CO3, Na2CO3, इसके दो फॉर्म होते हैं, एक तो होता है एनहाइड्रस, ठीक है, और दूसरा होता है डिकेहाइड्रेट। तो एनहाइड्रेट जो होते हैं इसका आपका मास हो जाएगा 105.988 ग्राम पर मोल, ठीक है, जिसको कि यू के रूप में दिया गया है। तो ये आप लिख सकते हो 106 मोल। तो 106 मोल आपके बी में दिया गया है, उत्तर आपका बी हो जाएगा। और यदि आपसे यही पूछ देता डी का हाइड्रेट, तो इसका जो मोलर मास हो जाता वह हो जाता है आपका 286.1416 ग्राम पर मोल, जिसको आप यू लिखते हो, ठीक है। यहाँ पर जो चर्चा किया गया है वह मोलर मास के बारे में किया गया है, ठीक है, समझ गए ना। उत्तर क्या हो जाएगा, 39 का उत्तर बी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़े। 40 आपको दिया गया है, which of the following has the almost entire mass of the atom. निम्नलिखित में से किसका द्रव्यमान परमाणु के लगभग पूरे द्रव्यमान के बराबर होता है। आप जानते हो न्यूक्लियस के चारों ओर इलेक्ट्रॉन क्या करता है, चक्कर काटता है। ये इलेक्ट्रॉन हो गया, ये न्यूक्लियस हो गया, और इस न्यूक्लियस में क्या क्या होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन पाए जाते हैं, ठीक है, हो गया ना। तो क्या हो जाएगा, प्रोटॉन न्यूट्रॉन भी दिया गया है और नाभिक भी दिया गया है, तो उत्तर ले लो ना, ये सी नाभिक हो जाएगा, क्योंकि नाभिक में इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की अधिकतर मात्रा पाई जाती है, ठीक है, समझ गए। उत्तर क्या हो जाएगा, 40 का उत्तर आपका सी हो जाएगा। समझ में आया ना। चलिए आगे बढ़े। अब 41 आपको दिया गया है, on the labels of bottles some soft drinks are claimed to be acidity regulators, they regulate acidity using. अब कुछ बोतल होते हैं उनके लेवल पे लिखा रहता है कि ये अम्लता नियामक हैं। अब इस अम्लता को कैसे नियमित किया जाता है ये आपको बताना है। तो इसमें आपके बाइकार्बोनेट साल्ट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। बाइकार्बोनेट साल्ट यहाँ पर आपको बी में दिया गया है। ये जो साल्ट है ना, ये क्या होते हैं, लीविंग एजेंट होते हैं, इसलिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो 41 का उत्तर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। 42 आपको दिया गया है, bleaching action of chlorine is due to which reaction. Chlorine जो है यह एक विरंजक क्रिया में शामिल होता है, ठीक है। तो इसका वजह क्या है, इसका वजह सिर्फ है ऑक्सीडेशन। क्लोरीन जो है ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया में हिस्सा लेता है और इसी वजह से विरंजक क्रिया इसमें पाया जाता है, ठीक है। तो 42 का उत्तर क्या हो जाएगा, ए, ऑक्सीडेशन। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। फोर्टी थर्ड आपको दिया गया है, which metal is generally used for coating the brass utensils to prevent copper contamination. देखिए, तांबे के संदूषण को रोकने के लिए पीतल के बर्तन पर आमतौर पर किस धातु का लेपन किया जाता है, तो इसमें आपके टिन का किया जाता है। टिन जो है संदूषण रोकने के लिए सबसे अधिक प्रयोग में लाया जाने वाला पदार्थ है। तो उत्तर क्या हो जाएगा, 43 का उत्तर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। 44 आपको दिया गया है, all the elements in a group in the periodic table have the dash same.
आवर्त सारणी में एक समूह के सभी तत्वों का डैश समान होता है। देखिए आपने पढ़ा होगा ना, जितने भी तत्व एक समूह में होते हैं, एक आवर्त सारणी में होते हैं, उनका जो संयोजन क्षमता होता है, ठीक है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वह बराबर होते हैं। One S two, two S two, two P six ऐसे करके पढ़े होंगे ना, तो उसमें क्या होता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वह बराबर होते हैं, ठीक है। तो उत्तर क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन, संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या, जो कि यहाँ पर बी में दिया गया है। तो 44 का उत्तर बी हो जाएगा, ठीक है। ये वो इलेक्ट्रॉन होते हैं जो दूसरे तत्व के साथ संयोग करके उस ऑक्टेट को पूरा करते हैं, ठीक है, समझ गए। चलिए आगे बढ़े। अब 45 दिया गया है, which of the following metal is the most reactive metal, सबसे अधिक प्रतिक्रियाशील धातु कौन सी है? तो यह है आपका कैल्शियम। कैल्शियम जो है यह आपका सबसे अधिक प्रतिक्रियाशील धातु है। तो उत्तर क्या हो जाएगा, 45 का उत्तर आपका बी हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े। अब 46 आपका दिया गया है, a gas X is used in filling balloons for meteorological observation. It is also used in gas cooled nuclear reactors. Identify X. कहा जा रहा है कि मौसम संबंधी अवलोकन के लिए गुब्बारे भरने में गैस एक्स का प्रयोग किया जाता है। इसका उपयोग गैस शीतित परमाणु रिएक्टर में भी किया जाता है। तो यह एक्स गैस है कौन सा? तो यह है आपका हीलियम, ठीक है, हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है। उत्तर क्या हो जाएगा, 46 का उत्तर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। मजा आ रहा होगा आपको पढ़ने में, मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। 47 आपका दिया गया है, which one of the following is the purest form of carbon, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का सबसे शुद्धतम रूप है? तो चारकोल जो होता है यह कार्बन का सबसे शुद्ध रूप होता है। उत्तर क्या हो जाएगा, 47 का उत्तर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 48 देखिए क्या दिया गया है, combination of one volume nitrogen with three volumes of hydrogen. अब देखिए क्या कहा गया, one volume of nitrogen combines with three volume of hydrogen, क्या बन जाएगा, यह बन जाएगा टू एन एच थ्री, अर्थात टू वॉल्यूम्स ऑफ अमोनिया, है ना, एन एच थ्री अमोनिया। उत्तर क्या हो गया, 48 का उत्तर आपका बी हो जाएगा, है ना मजेदार। चलिए आगे बढ़े। अब 49 आपको दिया गया है, which of the following is not an ore of iron, निम्नलिखित में से कौन सा लोहा का अयस्क नहीं है? तो लोहा का अयस्क क्या होता है, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, साइडेटाइट, लेकिन क्यूप्राटाइट जो होता है यह लोहे का अयस्क नहीं होता है, अतः उत्तर ए हो जाएगा।
ए हो गया, ठीक है। चलिए अब ये आपका आखिरी प्रश्न 50 देखिए क्या दिया गया है। The most conspicuous chemical changes that take place when soil is flooded is reduction of. जब मिट्टी में पानी भर जाता है तो सबसे अधिक स्पष्ट रासायनिक परिवर्तन डैश में होता है। तो देखिए आपने लोहा के बारे में सुना है ना, सबसे अधिक रासायनिक परिवर्तन इसी में होता है, ठीक है। उत्तर क्या हो जाएगा आपका? फेरिक, एफ ई। तो 50 का उत्तर आपका ए हो गया। तो इस प्रकार से कुल 50 के 50 प्रश्न हमने आपको बता दिए। इसके mock test भी उपलब्ध हैं, जाकर आप टेस्ट दे लीजिए, ठीक है। और यदि आप चाहते हैं कि ऐसे ही टेस्ट आप भी देते रहें और भी बच्चे देते रहें तो कुछ ना कुछ सहयोग प्रदान करें। सहयोग प्रदान करने के लिए हमारा नंबर ये रहा seven nine seven nine nine four six zero nine two. ये आपको गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, ठीक है, हर जगह मौजूद है। इस नंबर का प्रयोग करके आप कुछ ना कुछ डोनेट करें, ट्वेंटी, थर्टी, फिफ्टी जो आपसे बन पड़ता है डोनेट करें, ताकि मैं इसका रिन्यूअल कर दूं और जो mock test है उसको कंटिन्यू रखूं, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।